दोस्तों हम सभी यंग एज में academic success को chase करते हैं क्लास में best perform करने के लिए एक दूसरे से compete करते हैं और कभी-कभी तो लोग दिन रात एक करके पढ़ाई करते हैं पर फिर भी अच्छे results अचीव नहीं कर पाते और वहीं कुछ students जो exam देने से पहले बोलते हैं कि मैं तो ढंक से पढ़ ही नहीं पाया अक्सर ऐसे लोगों के बाकियों से ज़्यादा माक्स आते हैं वेल, इसका reason author Cal Newport अपनी book How to become a straight A student में define करते हुए कहते हैं हमें study hard पे नहीं, study smart पर focus करना चाहिए जो A grade student होते हैं, वो बाकियों से बहुत ज़्यादा महनत नहीं करते हैं वो भी same number of arts के लिए पढ़ते हैं कई बार तो बहुती कम study करते हैं पर उनका secret होता है कि वो उस time में बहुत effectively पढ़ते हैं वो कुछ ऐसी strategies और techniques उस करते हैं जिससे कि वो कम से कम time में ज़्यादा से ज़्यादा knowledge ले पाते हैं और Cal Newport इसके पीछे का reason, secrets और strategies इन points में cover करते हैं कई सारे students एक बहुत बड़ी mistake करते हैं अगर उन्हें कोई चीज पढ़नी होती है या कुछ उन्हें याद करना होता है तो वो पहले book पढ़के या class attend करके उस chapter या topic के notes मनाते हैं और उन्हें याद करने के लिए बार बार उन notes को पढ़ते रहते हैं उन्हें re-read करते हैं जिससे कि उन्हें लगता है कि वो अच्छा कर रहे हैं वो एक line पढ़ते हैं और immediately आखे बंद करके उसे repeat करते हैं पर जब exams में उनसे वही same question पूछा जाता है तो उन्हें कुछ याद नहीं आता क्योंकि वो अब तक पढ़कर याद कर रहे थे और exam hall में वो पढ़कर तो answer नहीं कर सकते Einstein का कहना था कि इससी लिए author कहते हैं कि जब आप quiz and recall method का use करते हो जहां आपने जो पढ़ा है उसे बार-बार पढ़के याद करने के बज़ाए अगर आप उसे खुद को समझाने लगते हो उससे ठीक से समझते हो जहां आप ही student और आप ही teacher होते हो बजाए रट्टा माणने के अगर आप उसे लिख लिख के समस्ते हो, खुद को explain करते हो और बार बार लिखते हो तो अब जब भी आप से वो same question पूछा जाएगा तो आपकी writing और explaining memory ट्रिगर हो जाएगी और आप exam में सही से लिख पाओगे क्योंकि आपने लिखने की practice की थी और आपने सिर्फ पढ़ा नहीं था, बलकि समझा था pseudo work versus deep work pseudo work को author describe करते हुए कहते हैं ये वो काम होता है जहां आप अपनी book के साथ desk पर बैठते हो, जहां साथ में आपका phone आपके पास होता है उसमें continuous notifications आ रही होती हैं, या फिर साथ में TV on होता है, या background में आपके दोस्त मज़े कर रहे होता है और उनके बाते आपको सुनाई दे रही होती हैं जिसके according, work accomplished is equal to time spent into intensity जहां pseudo work में हमारे intensity कम होती है और उस काम को खतम करने में ज़्यादा time लगता है जो ज़्यादा mental energy drain करता है और उस काम की quality बहुत घड़ जाती है वहीं deep work में हम अपनी intensity को high कर देते हैं जिससे के हमें time भी कम लगता है और हम ज़्यादा effectively उस काम को complete कर पाते हैं सो हम कैसे अपनी intensity को increase करके deep work को achieve कर सकते हैं वेल, इसका solution author next point में बताते हैं author कहते हैं, हमें खुद से ये तीन सवाल पूछने चाहिए where, when and how long where में आपको isolation place देखना चाहिए जहां कोई भी आपको destat करने के लिए नहीं हो आप अकेले हो, आसपास लोग ना हो आपका phone silent होना चाहिए अपने desk पर सिर्फ अपने काम की चीज़े रखो when, यानि आपको जितना हो सके उतना जल्दी पढ़ना चाहिए क्योंकि author के according, जैसे जैसे दिन गुजरता रहता है हमारी mental energy खर्च होती रहती है और आखिर में बहुती कम energy बसती है इसलिए आपको सुबच जल्दी उटकर अपना morning routine फॉलो करके जल्दी अपने काम पर लग जाना चाहिए जो आपका most productive time होता है आपको अपने काम को 50 minutes के multiple sessions में divide कर देना चाहिए जिसमें हर 50 minutes के बाद आपको 10 minutes का break लेना चाहिए पर आप शुरुआत में 30 minutes का target भी set कर सकते हो जहां हर 30 minutes के बाद आपको 5 minutes का break लेना चाहिए और धीरे धीरे इस time spend को increase करते जाओ अगर आप study करते हो तो आपका काम fixed होता है आपको अपना सारा syllabus पता होता है आपकी classes fixed होती है आपके सारे tests और exams भी fixed होते है author कहते हैं हमारी study की timeline already established होती है हमारे पास सभी assignments और projects की deadline होती है जो generally आपकी institution, school, college या teachers decide करते हैं जहां ये सब कोई और fix करता है तो आपका इस पे कोई control नहीं होता बट आपको एक चीज बहुत अच्छे से control करनी पड़ती है वो है आपका अपना study schedule यानि आप अपने सारे academics गोल को कैसे achieve करने वाले हो उसके लिए आपको हर दिन कितना पढ़ना है आपको इन सभी की planning करनी चाहिए जिससे की हम अपने schedule को autopilot पर डाल सकें For example, मानलो आपको Friday को पता चला कि आपका next Friday maths या फिर किसी भी एक subject का test है जिसमें आपको एक particular chapter की preparation करनी है अब generally students starting days में कुछ नहीं पढ़ते फिर last के कुछ दिन बहुत सदा पढ़ाई करते हैं कुछ तो एक रात पहले ही पढ़ने बैठते हैं जिससे आपका बाकी का schedule खराब हो जाता है साथ ही इतने कम time में पढ़ कर आप अच्छे results भी नहीं ला पाते जिसके लिए आपको ये करना चाहिए कि आप इस test के लिए 7 days के लिए यानि next Friday तक एक fix time ब्लॉक कर दो जिस time आप सिर्फ और सिर्फ उस test के लिए prepare करोगे जहां आप हर दिन सिर्फ एक घंटे के लिए पढ़ोगे जो कि consistent basis पर करने से आपका brain उससे अच्छे से absorb कर पाएगा और आपका पूरा दिन भी बरबाद नहीं होगा कई सारे students की author से यही complain होती है कि वो focus नहीं कर पाते उन्हें बहुत नीन दाती है उनमें energy नहीं है वो motivated नहीं रहते और बहुत जल्दी बीमार पढ़ जाते हैं बट आप ही सोचिए कि ऐसी bad physics से कोई भी एक A grade student बन सकता है आंसर है no क्योंकि आपकी physical health आपके academic excellence की foundation होती है एक A grade student होने के लिए आपको Olympic athlete की body बनाने की जरुवत नहीं है बट आपको अपनी body के सभी functions को better condition में रखना बहुत जरूरी है For example, मान लो आप रास्ते में कहीं जा रहे थे और आपका excellent हो गया और आपके पैर में काफी ज़्यादा चोट लग गई अब अगर आप उस रात पढ़ने बैटोगे तो आपका ध्यान पढ़ाई से ज़्यादा आपके उस पैर के दर्थ पर जाएगा और आप अच्छे से पढ़ नहीं पाओगे अगर आपकी body अच्छी condition में नहीं है तो आपकी body खुद आपके लिए distraction बन जाएगी जहां आपके brain का focus आपकी body में चल रहे छोटे मोटे issues में ही इतना उलजह रहेगा कि पढ़ाये पर focus ही नहीं कर पाएगा इसलिए एक A great student बनने के लिए आपके mind के साथ साथ आपको अपनी body का भी बहुत ज़दा ख्याल रखना चाहिए कई students परते टाइम अपने doubts को बचा के रख लेते हैं जिनने वो exam से कुछ हफते पहले clear करना शुरू करते हैं जिससे वो exams को लेकर और anxious और panic होने लगते हैं जिसका author कहते हैं कि एक ही solution है Ask questions, a lot of them जितने भी A great students होते हैं उन सभी में एक चीज कॉमन होती है उन्हें चीजों की बहुत deep knowledge होती है ऐसा नहीं हो ताकि वो कुछ important पढ़ते हैं और अगर उन्हें समझ नहीं आता तो वो उसे छोड़ देते हैं बलकि वो उस doubt को immediately clear करते हैं क्योंकि A great students कभी half knowledge में rely नहीं करते इसलिए अपने marks को increase करने के लिए आपको इस habit को develop करना पहुँच जरूरी है जिसके लिए आपको regular classes attend करनी चाहिए author class join करने को बहुत importance देते हैं कई students को लगता है कि वो teacher के बिना भी पढ़ सकते हैं और self study से अच्छा score कर सकते हैं बलकि ये बिलकुल भी सच नहीं है आपका teacher चाहे कितना भी boring हो उनकी class join करने से, उनसे questions पूछने से अपने doubts clear करने से आप अपना precious time सेव करते हो और ज़्यादा तेजी से concepts को समझ सकते हो उन्हें याद कर पाते हो जो कि self study से करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like और subscribe बटन पे क्लिक करके इस चैनल को grow करने में support करो और bell notification on कर लिजेगा तकि आप आने वाली वीडियोस मिस न कर पाओ थैंक यू फार वाचिंग